नमस्कार दोसों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केश्री हैं आप शिवी उम्मीद करते हैं कि बगवान शुनिदेप के शिर्वाशे आप शिवी बहुत अच्छे होंगे जिया दोसों दोसों हम आप शिवी को बता दी कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान की लीला परमपार है भगवान जब भी देते हैं चप पर फाड़ के देते हैं भगवान किशिके शाथ नाइंशाफी नहीं करते हर एक व्यक्ति के कर्मों का फल उन्हें जरूर देते हैं थोड़ा शमय लगता है लेकिन देते जरूर है जिया दोसों इसलिए तो इन्हें भगवान शुनिदेप को नया के देवता भी कहा चाता है जिया दोसों और दोसों हम आप शुबी को बद्दा दे कि अब आपके भी जियोनकाल में कुछ ऐसे ही घटनाएं होने वाली है जिया दोसों हम आप शुबी को बद्दा दे कि आज शाम पांच बज कर तीश मिनट शे आप शुबी के कुंडली का नया दिशा शुरू होने वाले हैं जिसे दोसों आप शुबी की जुनकाल में बहुत बड़े मोड़ आने वाले हैं जिया दोसों और दोसों आपको बद्दा दे कि यह श परिवार वाले खुश्यों में शराब हो रहेगा जिया दोसों और इसके उप्रांती हम आप शिवी को यह बात भी बताना चाहेंगे कि आई शाम पांच बिसकर 30 मिट से जब आपकी जुनकाल में खुश्यों का दौर प्रारम होगा तो दोस्तों आपसे जो भी लोग आना कान जिया दोसों हम आप शिवी को बता दें कि दोस्तों जो भी करम करता है उन्हें फल एक HOL मिलता है और दोस्तों वह बखवाना स्चेशमश्म आपकी कुंडली में कुछ ऐसी गरहों का योग बन रहा है, कुछ गरहों का इशा सनयोजन है, जो की बहुती बड़े बड़े राजयोग का निर्मान करने वाले हैं। दोसओं हम आप शुबी को ब soda कि अब आपकी कुरणी में मानलक्षमी नाम के धनयोगא का निर्मान हो चुका है शाथि गज्जके श्री नाम का राज्ज्योग का भी निर्मान हो चुका है जिनसे दोस्व आज शाम से आप शुबी के जुनकाल में अन्चाहि बदलाव देखने को मिलेंगे दोसों इनसे आपका पूरा जीवन बदल जाएगा और दोसों यह शमीर से जो घटनाएं आप शुबी के जुनकाल में शुरू होने वाले हैं दोसों आप इने अपने आखों पर यकीन नहीं करें कि आखिर यह केशे हो शकता है दोसों आप शुबी को बता दें कि भगवान की लीला है इन्हें कोई शमज नहीं शकता बश हम यहां जान सकते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं ज्यादोसों और आपकी देर के घड़ी श्रमाप्त हो चुकी है अब आपकी शुबी के जुनकाल में बहुती बड़े बड़े परिवर्तन होने वाले हैं जे दोसों पूरे गाउं मोहले में आपके नाम का धिंडोरा होने वाले हैं आप ये का नाम गुंजेगा और सब लोग यहीं कहेंगे कि आखिर केशे या इतनी बड़ी शुबलताओं को प्राप कर रहा है आकर इने कोई जादोई किताब तो नहीं मिल गई दोस्तों तरह द्रक शवाल आप शवी हमें होने वाले हैं जलाई दोस्तों लुबूं hanging के वंने वाली है जोaking शुबू ने वाले हैं बहुती मेहतुन पल आने वाले ही जिनसे आप शबी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा और दोस्वं इस वीडियो में बहुत विश्थार शेआपको बताने वाले हैं जै दोस्वं तो दोस्वं आज की वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें ध्य शुरूश लेकर अंत तक ध्याश देखेगा जै दोस्वं हम आप शबी को बता दें कि आज की वीडियो को अगर आप मिश कर देंगी तो आने वाले पूरे जिवन तक आप पस्ताते रह जाएंगे क्यों दोस्वं भगवान अगर आपको मोका दे रहा है तो दोस्वं उन मो आपको फल मिलने वाले हैं और दोस्वं वह शमय ही आप इंसे चुक जाएंगी तो दोस्वं यह आपकी शब्शे बड़ी जीवन की गलती होगी इसलिए दोस्वं आप शबिश हमारा बश यहीं निवेदन रहेगा कि दोस्वं आज की वीडियो को बिना इसकिप किए शुर सच्चे भकते हैं दोस्वं वीडियो को एक प्यारा शुलाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्ष में सच्चे शर्दभावशी जाए शनिदेव जरूर लिखिएगा दोस्वं भगवान शनिदेव का शिम किरिपाप शुबी को प्राप्त होगा जुनकाल के शारी कश्ट आन जो तुम्हारे शाथ पुरा करता है उन्हें भी दन्दर देने के लिए हम यहां पर बैटे हैं इसलिए कोई भी कार्य को शुरूर करने से पहले घपनाना नहीं है बस धर्म कर रह पर अच्चे-च्चे कर्म करते जाना है और फल और शमे आना पर वह फल आपको जरूर ही मि और कमेंड बोक्ष मेंन के लिए लिए लिख दें जैई श्रीकिष्णा राधि राधि तो आई दोसों से की शाद बात करते हैं कि आज शाम शे आप शिबी की जुनकाल में कौन-कौन शे बड़ी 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 खुशकवर मिलेंगी कौन-कौन शे बातों का आपक करते हैं दोसों आप शुबी को बदा दे कि अब आपके जुनकाल में बगवान शुन्देप की अश्रीम किरफा द्रिष्टी पड़ चुकी है और घरों की भी बहुती परबल इस्तिती बनने वाली है जिसी दोसों आने वाली शुबी में आपको भागी का पूरा-पूरा शाथ मिलने वाले हैं जिए दोसों लाब के नई दर्वाजी खुलने वाले हैं परन्त दोसों यह शुमें आपको एहंकार की भावना अपने अंदर नहीं आने देना है क्यों दोसों शुबलता की शुड़ी में अगर एहंकार की भावना आ जाए तो शुड़ी तूट जात तो दोस्तों इन बातों का आपको आने वाले शवी में अब विश्य सतरस्य ध्यान रखना है जिए दोस्तों शाथी आपको बता दी कि अब शवी के जुनकाल में धन से जुड़ी शमश्याओं का नीदान होने वाले हैं अब आपके जुनकाल में खुश्यों का नया दौर तो दोसों यश में आपको वैपार बढ़ शकता है अगर आप बेरोजगार हैं तो यश में आपके काम के नए शीरे मिल सकते हैं या फिर कहें तो आपको नए अपर्चुनिटी मिल सकती है जिनसे आप अपने वैपार को बढ़ा शकते हैं जिनसे आपने कारवार को शुरू कर कि जो भी लोग पिछले कई शमयशे बहुत यदा पहिशान थे जिनका भी काम अटका हुआ था दोस्तों या शमयशे अब आपका काम धीरे धीरे श्रम्पॉन होने वाले हैं बश्रति दोस्तों आपको अपने कारियों में इसी परकार निनतर मेहनत करते रहना है जिस परकार आप अभी तक करते आ रहे हैं दोस्तों आपको बता दी कि आने वाले शमय में किश्री के भी बहकाव में आकर आप कोई भी निरले बिल्कुल ही नाने जिया दोस्तों हम आप शुभी को बता दी कि जो भी आपको अर्छा लगे ठीक लगे अपने परिवार वालों की शला आ शकते हैं लेकिन दोस्तों बाहरी व्यक्तियों का शला आपको बिल्कुल भी लेना नहीं है जो दोस्तों इस बात का दियान रखें शादी शाद दोस्तों आपको बदा दे कि आने वाले शमय में आपके जुनकाल में अब बहुत अच्छा परिवर्तन होगा लाब के श्रेक आई थी दोस्तों उनमें भी अब शुरुदार होने वाले हैं और दोस्तों आपको बता दें कि जो लोग आप शिर्श्या करते थे दोस्तों वहां यश्व में आपसे मिलने का प्रयाश कर सकते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को यही बात बताना चाहेंगे कि जो उनका को बता दें कि दोस्तों अब आपकी जुनकाल में पिछले सिमित से जो भी रोग बढ़ाइव चल रही थी दोस्तों उनसे भी आपको शुटकारा मिलने वाले हैं भगवान शुनदेव की अश्रवाद आप शुब्श के जुनकाल में आपको रोगों से मुक्त करेगा और द वाफश पूर्थी होगी वाप शप्षी अलग होगी और कारियों में आपका नाम शप्षी उपर होगा शाथी शरकारी शवारत व्यक्तियों के लिए शमय बहुत थी उत्तम है आपको बताएदें कि आपकी पद्रती तो हो शकती है बशर्थ दोस्तों आपको कोई भी रिश् श्वास रखा करते थे दोस्तों उनकी जुनकाल में बहुत सारे अचानक एशे बदला होंगे जिने वो कभी शोच नहीं शकते थे जिन दोस्तों आपको बता दें कि लाब के मौके आपके चरम शिमा पर होने वाले हैं श्वास भी आपका बहतर होगा शाद दोस्तों आप जो दोस्तों यह इश्वर की लीला है कि उन्होंने आपको चुना है आप उनकी नजरों में बहतरिन है इसलिए दोस्तों अहनकार करके आप उपने छवी को इश्वर की नजरों में बिल्कुल ही नीचे ना होने दें और दोस्तों कारियों में निरंतर मेहनत करते रहें दोस्तो अगर में आपको में जरूर कीजिएगा कुछ चीजों का काले वर्ट्र काले जूते कूछ आप बोजन केते हैं दोस्तों इस प्रकार की श्रिमागरी अगर आप किसी आशाह युब्ल या पिर जो लोग कमजोर है उन्हें देंगे तो लोगा में फिर्पा आने वाले वाले तक भी आपको कोई भी कश्ट कारी स्थिती का शामना नहीं करना होगा और तो अगर कोई जयुन काल में शंक कर दारी है तुए पहले आपको शंकेद मिलेंगी तो दोस्थों बहुत इलाभ कारी उपाए है जनम और जनम तक या उपाय आपका शाद्य गा तो दोस्तों जरूर कीजęगा शाद्य दोस्तों और एश्यति जनकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्सक्याब कीज़एगा बिल्कुल भी सब्सक्क्राइब करना मत भूलिएगा शाद partes icon के प्रेश कर देज़एगा